किटाना भगतों को पहले चार हजार रुपया सालाना अपने वस्त्रों के लिए मिलता था, लेकिन आपकी सरकार ने आपके लिए अब चार हजार से बढ़ा करके उसको आठ हजार रुपए कर दिया है। साथ साथ में जो स्वरोजगार खुद से अपना रोजगार करना चाहता है उसके लिए भी मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना हम लोगों ने चलाया है, जिसके माध्यम से आप सभी ग्रामीणों के लोग, नौजवान, महिला, पुरुष, जो भी काम करना चाहते हैं, आप होटल चलाना चाहते हैं, रेस्टोरेंट चलाना चाहते हैं, गाड़ी भाड़ा में चलाना चाहते हैं, टेंट हाउस चलाना चाहते हैं, मुर्गी पालन करना चाहते हैं, सब चीज के लिए सरकार आप आपको सहायता मुहैया करा रही है।
जोरदार तालियों के साथ स्वागत और अभिनंदन करें माननीय मुख्यमंत्री झारखंड श्री hemant soren जी का। माननीय मंत्री संसदीय कार्य एवं ग्रामीण विकास विभाग श्री आनंद
हम अपना जीवन को पालन पोषण कर रहे हैं और उसका लाभ उठा रहे हैं। उसके देख करके आगे पीछे का लोग गांव का कर रहे हैं। हम लोग अच्छी से कर रहे हैं, अच्छा से हम लोग पालन पोषण कर रहे हैं। गांव गंजार को फिर बढ़ाने के लिए आगे हमारे मुख्यमंत्री जी और बढ़ाने के लिए कोशिश करें। हमारा आगे पीछे कोई नहीं है, हमारा आगे पीछे माननीय मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, उसको बहुत बहुत धन्यवाद देते हूँ।
तीन साल हम लोग एक बच्चे की तरह पालन पोषण किए, देखभाल किए और चौथे साल से हम लोग फल लेना शुरू किए और इस बार भी हम लोग का फल अच्छा रहा। कुल मिला करके करीब करीब चालीस पैंतालीस परिवार जो हम लोग हैं उसमें पाँच हजार से बीस हजार तक के सालाना उन लोग को अतिरिक्त आय हो रहा है। चूंकि परंपरागत खेती तो होती ही है, लेकिन सावन भादो माह में जो पैसे की जरूरत पड़ती है खाद बीज के लिए, जुताई के लिए, उस समय यह फलदार वृक्ष जो है बहुत ही फायदेमंद होगा और आगे भी यह पौधा मजबूत होगा और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देने का काम करेगा, चूँकि यह कभी धोखा नहीं देगा।
से। और इन्हीं तालियों के बीच आपको हम बताएं आज के इस।
पत्र प्रदान किया जा रहा है। तालियां आपकी तरफ से होती रहे, तालियां जोरदार हो सम्मान स्वरूप वाला है, ये सब हम जानते हैं। और ये एक ऐसी योजना, ये ऐसा और इनके बाद तैयार रहेंगे गुमला जिले के दस लाभुक और इसके बाद लातेहार जिले के दस लाभुकगण सभी सम्मानित अतिथिगण आप सबका सम्मान कर रहे हैं। विश्वासी कुजूर साथ ये सम्मान दिया जा रहा है। तालियां भी आपके तरफ से होती रहनी चाहिए, सम्मान स्वरूप है। यही इनका विश्वास और भी दोगुना करेगा, पुख्ता करेगा, इन सबका विश्वास और भविष्य संवारेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
जो हम लोगों ने अभी बिरसा हरित ग्राम योजना के माध्यम से फलदार पेड़ लगाने का निर्णय लिया है और उसका आकलन समय समय पर हम लोग करेंगे और इसका जैसे ही पैदावार आपको बढ़ता हुआ लगेगा, हम लोगों ने तैयारी कर रखी है। जगह जगह कोल्ड स्टोरेज बनाया जाएगा, जगह जगह हम लोग आप लोगों के लिए बाजार तैयार करेंगे और आपको बेहतर मूल्य मिल सके इसकी व्यवस्था सरकार करेगी। हम लोग खेती बाड़ी करने वाले लोग इस राज्य के सबसे अधिक हैं। अस्सी प्रतिशत लोग हमारे खेती बाड़ी के लोग हैं। गुमला, lohardaga इस सब तरफ तो बहुत बड़े पैमाने में सब्जियों का उत्पादन होता है, लेकिन बाजार सही तरीके से नहीं मिलता और दलाल बिचौलियों का जमात खड़ा हो जाता है। हम लोग आप ग्रामीणों के लिए ग्रामीण स्तर में ही आप लोगों का बाजार उपलब्ध करना कराने का योजना बना रहे हैं। आप लोगों के लिए कोल्ड रूम, कोल्ड स्टोरेज, बड़े बड़े हाट की तैयारी हमारी प्राथमिकता है, ताकि आप किसानों को अपने पैदावार का सही मूल्य मिल सके। बहुत सारी चीजें हैं इससे जुड़ी हुई, सिर्फ बाजार ही नहीं बल्कि फूड प्रोसेसिंग के लिए उद्योग को भी लाने की हमारी कार्य योजना चला तैयारी हो रही है, ताकि यहीं पर जो भी पैदावार होता है उसको प्रोसेस करके उसको और बेहतर बनाने का एक उद्योग का दर्जा राज्य में हमारे किसानों को उद्योग के साथ जोड़ा जाए, ये भी हमारी परिकल्पना है। यहाँ हमारे टाना भगत भाई लोग भी हैं बड़े संख्या में, मैं इनके लिए भी कहना चाहूंगा कि टाना भगतों को पहले चार हजार रुपया सालाना अपने वस्त्रों के लिए मिलता था, लेकिन आपकी सरकार ने आपके लिए अब चार हजार से बढ़ा करके उसको आठ हजार रुपए कर दिया है। आप लोगों के लिए हम लोगों ने साल में दो बार वस्त्र देने का निर्णय लिया है। गेस्ट हाउस में आप लोगों के लिए बहुत खूबसूरत गेस्ट हाउस भी बनाया, जिसका उद्घाटन भी हमने किया था। lohardaga जिला में दो मल्टीपर्पज हॉल भी बनाए गए हैं। टाना भगत जो लोग खेती बाड़ी से जुड़े हुए हैं उनको खेती बाड़ी में उपयोग की जाने वाली उपकरण, चाहे वो ट्रैक्टर हो, चाहे उसे ट्रैक्टर का हल हो, या और भी पशुपालक जो हैं उनके लिए भी अनुदानित दर पर पशु ट्रैक्टर उपलब्ध कराने का भी हम लोग काम कर रहे हैं। तो कई ऐसी चीजें हैं, हर वर्ग, चाहे पढ़ने लिखने वाला नौजवान हो, नौकरी देने का बात हो, चाहे स्वरोजगार से जोड़ने वाली बात हो, हर दरवाजे आप बड़ी तेजी से खुल रहे हैं। बड़े पैमाने पे नौकरियां नौजवानों को दी जा रही है, लगातार दी जा रही है। साथ साथ में जो स्वरोजगार खुद से अपना रोजगार करना चाहता है उसके लिए भी मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना हम लोगों ने चलाया है, जिसके माध्यम से आप सभी ग्रामीणों के लोग, नौजवान, महिला, पुरुष, जो भी काम करना चाहते हैं, आप होटल चलाना चाहते हैं, रेस्टोरेंट चलाना चाहते हैं, गाड़ी भाड़ा में चलाना चाहते हैं, टेंट हाउस चलाना चाहते हैं, मुर्गी पालन करना चाहते हैं, सब चीज के लिए सरकार आप आपको सहायता मुहैया करा रही है।
बायोम।
डॉक्टर बनने का है सपना, मगर सही गाइडेंस की है कमी, तो आए बायोम ranchi में सिर्फ मेडिकल की तैयारी के लिए एक बेहतरीन संस्थान। नीट और एम्स की तैयारी के लिए सन दो हज़ार एक से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसेमंद संस्थान बायोम, हीनू एवं नगरटोली ranchi.
The follow up dot in. Like, share, and subscribe. w w w dot the follow up dot in.